Hi everyone, very good morning to you all. KHABAR YAAR segment में आप सबका वेलकम। और ब्लॉकबस्टर मुकाबला होने वाला है, सिर्फ दो दिन बाकी हैं और खबरें जो भी कुछ आई हैं आज उस मैच से जुड़ी हुई बहुत सारी हैं। और एक न्यूजीलैंड की टीम में एक बड़ा अपडेट है, एक प्लेयर, बहुत बड़ा प्लेयर उनका इंजर्ड है अभी, और उसके बारे में आपको मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहले खबरों के साथ में, जो कि आज सबसे पहली खबर है। बांग्लादेश ने टॉप ट्वेल्व के लिए क्वालिफाई कर लिया है और वो भी क्वालिफिकेशन से आगे बढ़ चुके हैं और कल अच्छा मैच जीता। शाकिब अल हसन ने ज़बरदस्त प्रदर्शन किया और बांग्लादेश को शानदार जीत मिली। उसके बाद बात करते हैं अगली खबर की, तो इंडिया पाकिस्तान मैच की जब बात होती है और virender sehwag का बयान ना हो, ऐसा नहीं हो सकता। virender sehwag ने बयान दिया है इस मैच को लेकर के और उन्होंने बोला है कि अब जो टी ट्वेंटी फॉर्मेट है इसमें ज़्यादा कुछ रहता नहीं है, पूरी टीम के ऊपर दबा दारोमदार नहीं रहता है और एक प्लेयर भी अगर चल जाता है तो वो अपनी टीम को जितवा सकता है, कोई भी प्लेयर हो वो दोनों टीम से। लेकिन जहाँ तक प्रेशर की बात है, टीम इंडिया पर पाकिस्तान के खिलाफ खेलते समय हमेशा पाकिस्तान से कम प्रेशर रहता है, पाकिस्तान पर ज़्यादा प्रेशर रहता है, ऐसा virender sehwag का कहना है और ये एक उनकी तरफ से स्टेटमेंट है। उसके बाद बात करते हैं अगली खबर की, तो फिर ब्रैड हॉग, ऑस्ट्रेलिया के जो फॉर्मर क्रिकेटर हैं, उन्होंने भी बयान दिया है इस मैच को लेकर के और उन्होंने बोला है कि इंडिया वर्सेस पाकिस्तान के मैच में अगर पाकिस्तान को इस मैच में हार मिल जाती है, अगर पाकिस्तान इस मैच को हार जाता है तो फिर वो Semi-Final के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे, ऐसा उनको महसूस होता है। उन्होंने कहा कि अगर भारत इस मैच को जीतता है तो फिर डेफिनेटली भारत Semi-Final खेलेगा, लेकिन अगर पाकिस्तान जीतता है तो फिर नो चांस उनका Semi-Final में जाने का। उसके बाद इस मैच को लेकर के इंजमाम उल हक की तरफ से भी बयान आया है और इंजमाम उल हक ने बयान दिया है कि भाई फाइनल से पहले t20 world cup में इंडिया वर्सेस पाकिस्तान का जो मुकाबला है लीग स्टेज में, वो फाइनल से पहले एक और फाइनल है। मतलब इस मैच को लीग स्टेज का मैच ना देखते हुए एक फाइनल मुकाबले के तौर पर देख रहे हैं इंजमाम उल हक। और उन्होंने जो भारत के खिलाफ खेलने का उनका एक्सपीरियंस रहा है उसके बल पर फैंस जो रहते हैं उनका जो माहौल रहता है उसके बल पर उन्होंने इस बात को कहा है। उसके बाद बात करते हैं अगली खबर की, जो कि न्यूजीलैंड के स्क्वाड की मैंने आपसे बात करी थी शुरुआत में। न्यूजीलैंड का स्क्वाड जो है उसमें kane williamson न्यूजीलैंड के एक की प्लेयर जो हैं, उनके एक आप बोल सकते हैं न्यूजीलैंड का जो बैटिंग ऑर्डर है उसकी बैकबोन है, और kane williamson अभी इंजर्ड चल रहे हैं और उनके कोच ने कहा है कि हो सकता है कि kane williamson शुरुआत के कुछ मैचेस मिस करें t20 world cup में। तो ये न्यूजीलैंड की टीम को एक बड़ा झटका है। और जो प्रैक्टिस मैच भी हुआ था उसमें kane williamson ने फील्डिंग करी थी, लेकिन बैटिंग उन्होंने इसलिए नहीं करी थी क्योंकि वो प्रिकॉशनरी मेजर्स ले रहे थे और एक प्रिकॉशन के तौर पर भाई कोई इंजरी जो है प्रॉपर रेस्ट मिले उनकी बॉडी को, इसके चलते उन्होंने बैटिंग नहीं करी थी क्योंकि वो मसल्स अलग-अलग यूज़ होती हैं बैटिंग में, फील्डिंग में, बहुत सारी चीज़ें, तो इसके चलते बैटिंग उन्होंने नहीं करी थी एज अ प्रिकॉशनरी मेजर। लेकिन वो इंजर्ड हैं और इंजरी के साथ में ही हैं अभी और शुरुआती कुछ मुकाबले वो मिस कर सकते हैं, ऐसा न्यूजीलैंड के कोच ने बताया है। उसके बाद बात करेंगे अगली खबर की, और अगली खबर जो है वो आई है मैथ्यू, वो है मैथ्यू हेडन का बयान। अब एज अ बैटिंग कंसल्टेंट हैं पाकिस्तान के साथ में मैथ्यू हेडन, और उन्होंने बोला है कि भारत के दो खिलाड़ी ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान टीम के लिए सबसे बड़ा थ्रेट बन सकते हैं, और उसमें पहला नाम है KL राहुल का और दूसरा नाम है उसमें ऋषभ पंत का। अब ये दोनों खिलाड़ियों को बहुत हाईली रेट करते हैं मैथ्यू हेडन। उन्होंने बोला है KL राहुल बचपन से जैसा खेलते हुए आ रहे हैं, उनको वो एज अ ग्रोन क्रिकेटर देखते हैं और जो ग्रो उनके सामने हुआ है ऐसा वो मैथ्यू हेडन बोल रहे हैं। और KL राहुल ज़बरदस्त खिलाड़ी, एकदम पाकिस्तान के लिए थ्रेट। साथ में ऋषभ पंत का जो अप्रोच है गेम को खेलने की, ऋषभ पंत भी एक बहुत बड़ा थ्रेट होंगे पाकिस्तान के खिलाफ। उसके बाद बात करते हैं अगली खबर की, तो एक शाहीन शाह अफरीदी जो हैं उनका एक वीडियो वायरल हो रहा है और आप भी देखिएगा, वीडियो आपको सोशल मीडिया पे मिल जाएगा। फैंस जो हैं, जब पाकिस्तान की टीम निकल करके जा रही थी स्टेडियम की तरफ, तो फैंस जो हैं वो वहाँ पर थे। वीडियो बनाते समय एक फ़ैन ने पूछा कि शाहीन भाई, क्या इंडिया वर्सेस पाकिस्तान मैच की टिकट आपके पास में अवेलेबल है? तो शाहीन शाह अफरीदी ने अपनी जेब में हाथ डाला और बोले कि नहीं है। तो फैंस भी बोले कि आप भाई देख लीजिए, अगर एक आध कोई टिकट हो तो दे दीजिए। आप देखिएगा वो वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग है और शाहीन शाह अफरीदी का रिएक्शन भी उसमें अच्छा है एकदम। उसके बाद बात करते हैं अगली खबर की, और अगली खबर जो आई है वो आई है नॉन क्रिकेटिंग फील्ड से, और ये है डेनमार्क ओपन से। पीवी सिंधु ने क्वार्टर फाइनल में प्रवेश कर लिया है, उन्होंने जगह अपनी बना ली है और उम्मीद कर रहे हैं कि इकलौती अब वो खिलाड़ी रह गई हैं जो आगे बढ़ी हैं और उम्मीद कर रहे हैं कि वो अच्छा प्रदर्शन करेंगे और टाइटल को भी अपने नाम करेंगी। किदाम्बी श्रीकांत पहले बाहर हो चुके हैं, केंटो मोमोटा से उनका जो मैच हुआ था उसके बाद, और पीवी सिंधु पर अब सबकी नज़रें होंगी। तो इस तरह से खबरें हैं कुछ आज की। उम्मीद कर रहा हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, ये सेगमेंट पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है प्लीज़ आप इसको लाइक कर दीजिए, साथ में कमेंट करके आप अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही है। आप सबका इस वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।